सो फाइनली गाइस, क्या आप लोग भी एयरटेल, jio, वोडा या फिर बीएसएनएल की सिम इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो सिम है इसे आप बंद कैसे कर सकते हैं, यानी कि permanently आप बंद कर सकते हैं, जब चाहे आप बंद करें, जब चाहे आप चालू करें। तो दोस्त देखिए, इसके लिए कुछ सेटिंग होती है। अगर आपका फ़ोन कहीं खो गया है, आपका या सिम चोरी हो गया है, या फिर आपके साथ कोई ऐसी दुर्घटना हो गई है जिससे आपको अपनी सिम को बंद करने की आवश्यकता है, तो आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा इससे बिना ओटीपी के ही आप लोग अपना सिम बंद कर पाएंगे। तो चलिए दोस्त, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है Azad Kushwaha, राधे राधे। सबसे पहले आप लोग देखिए आपको यहाँ पर करना क्या है। आपको जो भी सिम अपनी बंद करनी है, चाहे आपकी एयरटेल की सिम हो, jio की सिम हो या फिर वोडा की सिम हो, अगर आपके पास उनका माई jio एप्लीकेशन लिंक है और आपके पास वो sim card नहीं है तो भी आप वहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं हेल्प से, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके पास ये तरीका भी वर्क नहीं करता है तो आपको जो तरीका बताने जा रहा हूँ उस तरीके को आप फॉलो करिएगा। सबसे पहले आप क्रोम पे आइएगा और यहाँ पर आपको जो तरीका बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। यहाँ पर लिखिएगा, जैसे कि आपकी जो भी सिम हो, जैसे कि हमारी फ़िलहाल एयरटेल की सिम है, एयरटेल, आप यहाँ पर लोस्ट सिम लिख सकते हैं और यहाँ पर जैसे लिखेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए आ जाएगा ये how to block stolen lost SIM, ठीक है। तो आप इसके ऊपर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद ये आपको एक नई साइट पर ले जाएगा, सॉरी, आप इसके ऊपर क्लिक करिएगा और ये एप्लीकेशन को डिलीट करना पड़ेगा पहले हमें, क्योंकि यहाँ पर कुछ सेटिंग जो होती हैं एप्लीकेशन के अंदर वर्क करने के विदाउट नहीं हो पाती, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो अभी देखिए, आप यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो ये जो साइट है हमारी ये वर्क करने लगेगी। अब यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा नीचे आएंगे मेरे भाई और बहन, आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपको ये जो नंबर डाल के और अपना जो सर्विस है, अभी देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह का सब मिलेगा एक्सप्लोर सिम। ये देखिए, अब यहाँ पर आपको अपना जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर डालना है और नेम डालना है। इतना चीज़ें डालने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसेस पर क्लिक करके आप ब्लॉक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हो सकता है आपसे एक ओटीपी मांगा जा सकता है, अगर आपके पास ओटीपी नहीं है तो आपको तरीका बताता हूँ। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको डायल पैड में आना है और डायल पैड में आने के बाद यहाँ पर अगर आपका कोई भी कंपनी का सिम हो वन नाइन एट, इस पर आपको कॉल करनी है और कॉल करने के बाद आपको कस्टमर केयर से बात करनी है। कस्टमर केयर में अपना जो नाम है वो आपसे पूछेंगे, डेट ऑफ बर्थ पूछेंगे और किस लिए सिम ब्लॉक करना चाहते हैं वो पूछेंगे। अगर आप ये सारी चीज़ें बता देते हैं तो आपकी जो सिम है वो सिर्फ दस सेकंड के अंदर ब्लॉक कर दी जाएगी और बिना आपकी परमिशन के ये चीज़ें अनब्लॉक नहीं होंगी। तो चलिए दोस्त, मिलते हैं नई वीडियो में। राधे राधे।